कैसे हो बच्चों? आज हम हिंदी का पहला पाठ पढ़ने वाले हैं। कलश अपने आप चमकेगा। अभी आप सबको यह चित्र दिखाई दे रहा है। इस चित्र में क्या दिखाई दे रहा है? इस चित्र में कुछ बच्चे, कुछ छात्र पाठशाला के सामने पौधे लगा रहे हैं। तो कुछ बच्चे देख रहे हैं कि मिलजुल कर कैसे काम कर सकते हैं। हम अपने माता पिता के साथ भी काम कर सकते हैं, उनकी मदद कर सकते हैं। देखो, बहुत सारे बच्चे मिलजुल कर काम करने करते हुए नज़र आ रहे हैं। कवि भी यही कहता है। कवि कहता है, अगर तुम मिलजुल कर परिश्रम करोगे, काम करोगे तो बड़े से बड़ा कार्य भी आसानी से सफलता पा सकते हो। और ऐसे कार्यों में समाज का नवनिर्माण भी होगा, हमारे समाज का काया पलट भी जा सकता है। देखते हैं कवि अपने आप कलश चमकेगा इस कविता से क्या संदेश दे रहे हैं। बन सको यदि मित्र, नींव के प्रस्तर बनो। अगर तुम बन सकते हो तो इस नींव के, इस भूमि के अच्छे आधार बनो। देखना फिर मानवीय अस्तित्व का कलश अपने आप चमकेगा। तो देखना ज़रूर अपने आप इंसानियत का, इंसानियत निर्माण होगी और कलश अपने आप चमकेगा। चाहते नीज भाल तुम उन्नत बनना, चाहते हर प्राण को खुशियाँ लुटाना। इन ऊंचे ऊंचे पहाड़ों की तरह तुम्हें भी उन्नत, तुम्हें भी अपनी तुम्हें भी अपनी सफलता प्राप्त करनी है। जितना भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, लेकिन हमें दूसरों के लिए सिर्फ खुशियाँ देना है, दूसरों के ऊपर खुशियाँ लुटाना है, दूसरों के साथ खुशियों बांटना है। चाहते यदि फासलों को पास लाना, अगर हमारे बीच कोई भी फासले हो, दूरी हो, उनको भूल के हमें पास आना है। और हर पीर में हिस्सा बटाना, जहाँ पे दुख हो वहाँ पे हमें उसका साथ देना है, दूसरों के दुख कम करने की कोशिश करना है। तो उठो, देखो उधर अटकी पड़ी है जानवी सिमटी जटाओं में, तो उठ जाओ, देखो हमारी ये जानवी, हमारी ये धरती बहुत सारी संकटों में, बहुत सारी जटाओं में अड़ अकड़ी जकड़ी हुई है। पहचानो स्वयं को, स्मृति न हो, तुम सागर के पुत्र हो अमर। तुम अपने आप को जानो, समझो, जो कुछ हुआ है, बुरी घटना घटी है, उन्हें भूल के जो अच्छी बातें हैं उनको याद करो और तुम इस सागर के पुत्र हो जो अमर हो। हिम्मत न हारो कदापि, जीत तुम्हारी होगी तथापि। तुम कभी भी हिम्मत नहीं हारना, जीत तो सिर्फ तुम्हारी ही होगी। हाँ, एक होकर बन भगीरथी, तुम लगाओ जोर। तुम भगीरथी हो, तुम राजा के वंशज हो, तुम्हें जोर लगाना है और इस गंगा माता को अपनी धरती पर बहने के लिए मजबूर करना है। और इस धरती के ऊपर पानी के, गंगा के पानी के वजह से देखो खेत लहलहाएंगे, खलिहान रह रह गीत गाएंगे और जो फसल है वो वो गुनगुनाएंगे, गाने गाएंगे। आओ जुटे साधना में तपे। तो चलो हम सब एक साथ जुट जाते हैं। हमें अपने आप को सिद्ध करना है और हमें अपना समाज को निर्माण करना है, बदलाव करना है। यदि बन सको नींव के प्रस्तर बनो, देखना फिर मानवीय अस्तित्व का कलश अपने आप चमकेगा। तुम हो सको तो इस नींव के प्रस्तर बनना और इंसानियत की निर्माता करना। देखो कलश अपने आप चमकेगा। समझ में आया सब बच्चों को? चलो आगे हम प्रश्न उत्तर देखेंगे।